नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज अठारह जून दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। कॉलेज आयुक्तालय ने यूजी सेकंड ईयर व थर्ड ईयर सहित पीजी फाइनल ईयर के विद्यार्थियों के ऑनलाइन प्रवेश का शेड्यूल जारी कर दिया है। सरकारी कॉलेजों में पढ़ रहे स्नातक और स्नातकोत्तर के विद्यार्थी बीस जून से प्रवेश नवीनीकरण के आवेदन कर सकेंगे। प्रवेश की प्रक्रिया उन्नीस जुलाई तक चलेगी। अभ्यर्थियों को ई मित्र पर बीस जून से उन्नीस जुलाई तक फीस जमा करानी होगी। एक जुलाई से इन अभ्यर्थियों का शिक्षण कार्य शुरू किया जाएगा। कॉलेज शिक्षा के आयुक्त सुनील शर्मा ने इस संबंध में सभी राजकीय कॉलेजों के प्राचार्य को निर्देश जारी किए हैं। फीस जमा करवाने से पहले विद्यार्थियों को अपना जनाधार संबंधित कॉलेज से वेरीफाई कराना होगा। दरअसल विश्वविद्यालय की ओर से यूजी, पीजी विषयों की अनेक परीक्षाओं के रिजल्ट घोषित नहीं किए गए हैं। ऐसे में विद्यार्थियों का अगली कक्षा में प्रवेश अस्थायी रहेगा। जयपुर ट्रैफिक पुलिस ने नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों को कंट्रोल करने के लिए शहर में चार मुख्य चौराहों पर मिनी कंट्रोल रूम बना दिए हैं। इन कंट्रोल रूम पर लगे एल ई डी में कंट्रोल रूम से दो से चार किलोमीटर दूर के वाहनों पर नजर रखी जा रही है। मुख्य मकसद यह है कि ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों को पकड़ा जाए, इससे दुर्घटना में कमी लाई जा सके। यह mini control room Narayan Singh circle, Trimurti चौराहा, धोबी घाट स्टेशन रोड पर बनाए गए हैं। इस मिनी कंट्रोल रूम में चार एल ई डी लगी हुई है। इसे आधा दर्जन कैमरों और लाउड स्पीकर से जोड़ा गया है। ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों और वाहन चालक को उसकी गलती माइक पर बोलकर समझा सकती है। Additional D C P traffic Mustafa Ali Zaidi ने बताया, इस कंट्रोल रूम में रहने वाले जवान की नजर हर समय नियमों को तोड़ने वाले वाहन चालकों पर रहती है। हरियाणा के फतेहाबाद के जाखल क्षेत्र में एक भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की जान चली गई। मृतकों में व्यक्ति और उसके साला साली शामिल हैं। तीनों बाइक पर पंजाब की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में गांव म्योद के पास कार की चपेट में आ गए। हादसे के बाद ड्राइवर कार छोड़कर मौके से फरार हो गया। जाखल पुलिस मामले की जांच पड़ताल कर रही है। जानकारी के अनुसार गांव कुनाल निवासी पच्चीस वर्षीय गगनदीप, उसकी बहन अमरजीत कौर और उसका जीजा राजस्थान के sri ganganagar क्षेत्र के पिचासी चक एम एल पी निवासी बलविंदर के साथ बाइक पर सवार होकर जाखल से होते हुए मुनक की तरफ जा रहे थे। जाखल से पहले ही रास्ते में म्योंद के पास एक वैगनआर कार से बाइक की टक्कर हो गई। दुर्घटना में बाइक सवार तीनों लोग सड़क पर जा गिरे। गगनदीप की मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि तीनों को जाखल सी एच सी लाया गया, जहां डॉक्टरों ने तीनों को मृत घोषित कर दिया। श्री गंगानगर निवासी बलविंदर के ससुराल कुनाल में अखंड पाठ का प्रकाश था। इसमें शामिल होने वह कुनाल गांव आया हुआ था।
National hydro electric power corporation ने तीन सौ अट्ठासी पदों पर वैकेंसी निकाली है। इसके तहत junior engineer civil, junior engineer electrical, junior engineer mechanical, supervisor, senior accountant, Hindi translator, draftsman civil, draftsman जैसे पोस्ट पर भर्तियां की जाएंगी। Candidates national hydro electric power corporation की official website N H P C India dot com पर जाकर तीस जून तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। National hydro electric power corporation में निकली भर्ती में सिलेक्ट होने पर उम्मीदवार को हर महीने पच्चीस हजार से एक लाख उन्नीस हजार पाँच सौ रुपये तक सैलरी दी जाएगी। भर्ती प्रक्रिया में उम्मीदवारों का सिलेक्शन कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर पोस्टिंग दी जाएगी। लुधियाना में A T M cash company C M S में साढ़े आठ करोड़ लूट की मास्टरमाइंड मनदीप कौर उर्फ मोना गिरफ्तार हो गई है। पंजाब पुलिस ने मोना को उसके पति जसविंदर के साथ उत्तराखंड से पकड़ा है। वह यहां एक धार्मिक स्थल में छुपी हुई थी। डी जी पी गौरव यादव ने ट्वीट कर इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि सौ घंटे के भीतर मास्टरमाइंड को पकड़ लिया गया। काउंटर इंटेलिजेंस की मदद से लुधियाना पुलिस टीम ने यह कार्रवाई की। इससे पहले पंजाब पुलिस ने अपने उसे ओपन चैलेंज दिया था। लुधियाना पुलिस ने सोशल मीडिया पर पोस्ट डालकर लिखा था कि मनदीप कौर उर्फ मोना और जसविंदर सिंह, तुम जितना तेज भाग सकते हो भाग लो, लेकिन तुम बच नहीं सकते, तुम्हें जल्द पिंजरे में डाल दिया जाएगा। अजमेर की रामगंज थाना पुलिस ने सोलह साल की नाबालिग से रेप के मामले में आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी नाबालिग को शादी का झांसा देकर बहला फुसलाकर उत्तर प्रदेश ले गया और रेप किया। थाना प्रभारी सुरजीत सिंह ने बताया कि दस मई दो हज़ार तेईस को सोलह साल की नाबालिग के पिता ने कमल किशोर नाम के व्यक्ति पर बेटी को बहला फुसलाकर ले जाने और गलत काम करने की शंका जाहिर कर मामला दर्ज करवाया था। पुलिस ने बारह जून को नाबालिग को दस्तयाब कर कोर्ट में बयान करवाए। पीड़िता ने अपने साथ रेप होना बताया, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बकरा मंडी के नजदीक फरार चल रहे आरोपी उत्तर प्रदेश के रहने वाले बीस वर्षीय कमल किशोर को गिरफ्तार किया गया है। भरतपुर के सेवर थाना इलाके में सीमेंट के कट्टों से भरा ट्रेलर पलटने से ड्राइवर की मौत हो गई। अजमेर के केसरपुरा का रहने वाला तीस वर्षीय गजेंद्र अजमेर से भरतपुर ट्रेलर लेकर जा रहा था, जिसमें आठ सौ चालीस श्री सीमेंट के गट्टे थे। आगरा जयपुर नेशनल हाईवे पर आर टी ओ की टीम नाकाबंदी कर लोडिंग वाहन चेक कर रही थी, तभी गजेंद्र ट्रेलर को लेकर पहुंचा। आर टी ओ के कर्मचारियों ने गजेंद्र को ट्रेलर रोकने का इशारा किया, लेकिन गजेंद्र ने ट्रेलर नहीं रोका और भरतपुर की तरफ उसे लेकर निकल गया। तभी आर टी ओ के अधिकारियों ने ट्रेलर के पीछे आर टी ओ की बोलेरो कार लगा दी। आर टी ओ अधिकारियों से बचने के लिए गजेंद्र ने ट्रेलर को काफी स्पीड में दौड़ाया और बेकाबू होकर ट्रेलर पलट गया। पूरी सड़क पर सीमेंट के कट्टे फैल गए। गजेंद्र ट्रेलर के कैबिन के अंदर फंस गया। हादसे को देख आर टी ओ के अधिकारी वहां से भाग निकले।
टोंक जिले के काबरा गांव में पत्थर की खान ढहने से मलबे में दबने से दो मजदूरों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार खान पर काम करने वाले दोनों मजदूरों को घायलावस्था में अस्पताल में लाया गया, जहां चिकित्सकों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। दोनों के शव अस्पताल की मोर्चरी में रखवाए गए हैं। पुलिस के अनुसार मरने वालों में लवादर का अट्ठाईस वर्षीय शेरू खान और दुल्लापुरा भीलवाड़ा निवासी देवलाल है। मृतकों के परिजनों को सूचना दे दी गई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। अजमेर जिले के ग्राम जेठाना के समीप मोड़ी नाडी के पास एक खेत पर कृषि कार्य कर रहा युवक अज्ञात परिस्थितियों में कुएं में जा गिरा, जिससे कुएं के पानी में डूबने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सिविल डिफेंस टीम ने पांच घंटे की मशक्कत के बाद मृतक युवक के शव को कुएं से बाहर निकाला। जेठाना निवासी तैंतीस वर्षीय महेंद्र जाट मोड़ी नाडी में बने अपने खेत पर रिजके की कटाई कर रहा था। इस दौरान अज्ञात कारणों से युवक कुएं में जा गिरा। सूचना मिलते ही मांगलियावास थाने के ए एस आई हुकम सिंह, कांस्टेबल लक्ष्मण फौजी मैं जाब्ते के घटनास्थल पर पहुंचे। सूचना पर सिविल डिफेंस टीम भी मौके पर पहुंच गई और पांच घंटे की मशक्कत के बाद आखिर शव बाहर निकाला। हल्का पटवारी गजेंद्र सिसोदिया ने मौके पर पहुंचकर घटना की मौका रिपोर्ट बनाई। झुंझुनू सदर थाना पुलिस ने मात्र तीन घंटे में अपहरण के तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। बदमाशों ने समसपुर गांव से सब्जी लेने दुकान पर गए एक व्यक्ति का फिल्मी स्टाइल में अपहरण कर लिया था। आरोपी कैंपर गाड़ी में सवार होकर आए थे। पीड़ित चरण सिंह गांव की दुकान से सब्जी खरीद रहा था। इस दौरान कुछ बदमाश गाड़ी से उतरे और पीड़ित को जबरदस्ती गाड़ी में डालकर ले गए। आसपास के लोग कुछ समझ पाते इससे पहले ही बदमाश हरियाणा की तरफ भाग गए। इस संबंध में पीड़ित की पत्नी समसपुर निवासी मुनकेश ने थाना में उपस्थिति होकर अपने पति के अपहरण की रिपोर्ट दी थी। अपहरण की सूचना पर पुलिस के भी हाथ पांव फूल गए। पुलिस ने तुरंत प्रभाव से आसपास के इलाकों में नाकाबंदी की। इस दौरान पुलिस को आरोपियों की लोकेशन चिड़ावा मिली। इसके बाद डी एस टी टीम की मदद से आरोपियों को चिड़ावा में डिटेन कर लिया गया। आरोपियों से पूछताछ जारी है।